क्वेश्चन नंबर चार, एक त्रिभुज ए बी सी बनाइए जिसमें कोण ए बराबर 120 डिग्री, ए बी बराबर 7 सेंटीमीटर, ए सी बराबर 5 सेंटीमीटर। तो पहले हम ए बी बना लेंगे। ए बी कह रहा है 7 सेंटीमीटर, तो देखिए स्केल लेंगे और सीधा रखेंगे और एक सीधी रेखा 7 सेंटीमीटर का बना लेंगे हम। तो ये हो गया ए बी, यहाँ पे लिख देंगे ए, यहाँ पे बी, कितना 7 सेंटीमीटर। अब क्या कह रहा है कि कोण ए बराबर 120 डिग्री। अब कह रहा है देखिए कोण ए यानी ए यहाँ पे है तो यहाँ पे बनाना है, देखिए कोण ए पे बनाना है 120 डिग्री। तो हम पहले इस तरह करेंगे, देखिए अर्धवृत्त बनाएंगे यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए जहाँ पे अर्धवृत्त और ए बी मिल रहा है वहाँ पे परकाल रखेंगे, वहाँ से एक बार काटेंगे तो 60 डिग्री हुआ ये, और फिर 60 डिग्री पे रख के काटेंगे तो ये हो गया 120 डिग्री। अब हम अब देखिए अब ए सी कह रहा है 5 सेंटीमीटर, तो ए सी कह रहा है 5 सेंटीमीटर, तो पहले हम ए सी को स्केल से इस तरह से नाप लेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ तक 5 सेंटीमीटर, तो ए पे रखेंगे और 5 यहाँ तक देखिए इस तरह कर देंगे, क्योंकि ए सी को 5 सेंटीमीटर तक ही ले जाना है। अब देखिए 120 डिग्री कहाँ पे है, यहाँ पे है, देखिए, ठीक है। तो हम मिला देंगे अब 120 डिग्री और ए से जहाँ तक 5 सेंटीमीटर आया था देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे से हम एक सीधी रेखा इस तरह खींचेंगे तो 120 डिग्री भी हो गया और एस ए सी 5 सेंटीमीटर भी हो गया। तो यहाँ पे हम सी नाम दे देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिख देंगे 5 सेंटीमीटर। अब देखिए कुछ नहीं कर रहा तो बस हम मिला देंगे, यहाँ से सी से बी को मिला देंगे हम, तो सी से बी मिला देंगे तो हो जाएगा ये त्रिभुज ए बी सी। इस तरह से देखिए तो ये त्रिभुज बन चुका है, जिसका कि देखिए जिसका कि कोण ए कितना है 120 डिग्री, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं 120 डिग्री।
ठीक है। और ए सी दिया हुआ था पाँच सेंटीमीटर और ए बी दिया हुआ था सात सेंटीमीटर। तो ये तीन चीज़ दिया हुआ था और तो यही तीन चीज़ से हमें त्रिभुज बना देना है, त्रिभुज ए बी सी, इस तरह से। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए, ए बी सी एक ऐसा त्रिभुज बनाइए जिसमें भुजा बी सी बराबर पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर, सी ए बराबर छः दशमलव सात सेंटीमीटर और कोण सी बराबर पचहत्तर डिग्री। क्या कह रहा है, बी सी पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर और सी ए है छः दशमलव सात सेंटीमीटर। तो देखिए हम सी ए पहले लेंगे क्योंकि कोण सी पचहत्तर डिग्री दे रहा है, तो सी ए ले लेंगे तो कोण सी बनाने में आसानी होगा। तो देखिए पहले हम सी ए ले लेते हैं छः दशमलव सात सेंटीमीटर, तो हम छः दशमलव सात सेंटीमीटर यहाँ तक आएगा। तो ये हो गया सी ए, तो हम यहाँ पे नाम दे देते हैं सी ए, कितना है छः दशमलव सात सेंटीमीटर। अब कह रहा है कोण सी बराबर पचहत्तर डिग्री, तो कोण सी हम पचहत्तर डिग्री यहाँ पे बना लेंगे, कोण सी सी पे रखेंगे तो कोण सी पचहत्तर डिग्री कह रहा है। तो इस तरह से हम देखिए अर्धवृत्त बनाएंगे, अर्धवृत्त और सी ए जहाँ पे मिलेगा वहाँ पे परकाल रख के एक बार काटेंगे साठ डिग्री, एक सौ बीस, तो पचहत्तर डिग्री हमें बनाना है। तो देखिए पचहत्तर डिग्री, तो साठ और नब्बे के बीच में पचहत्तर डिग्री होता है। तो देखिए पहले हम नब्बे डिग्री बना लेंगे, यहाँ पे साठ एक सौ बीस बना लिए हैं, तो साठ और एक सौ बीस के बीच में नब्बे डिग्री। तो देखिए पहले हम नब्बे डिग्री बना लेते हैं, ये हो गया नब्बे डिग्री।
तो नब्बे डिग्री हम बनाएंगे नहीं, बस यहाँ पे एक चिन्ह देंगे। देखिए अर्धवृत्त पे यहाँ पे नब्बे डिग्री है, देखिए सामने स्केल रख के। अब नब्बे डिग्री और साठ डिग्री के बीच में, तो देखिए यहाँ पे साठ डिग्री है ये वाला, ठीक है, साठ डिग्री और नब्बे के बीच में पचहत्तर डिग्री होता है, तो साठ डिग्री यानी इसको और थोड़ा आगे बढ़ा देंगे, ठीक है, और नब्बे डिग्री, तो नब्बे डिग्री देखिए ये बीच में एकदम सीधा जहाँ पे आया था यहाँ पे परकाल रखेंगे और इस तरह से काट लेंगे। तो ये देखिए दोनों रेखा जहाँ पे मिला है, ये देखिए दोनों रेखा जहाँ पे मिल रहा है साठ और नब्बे, ये नब्बे है देखिए सामने, नब्बे के बीच में क्या है पचहत्तर डिग्री, तो यहाँ पे हो जाएगा पचहत्तर डिग्री यहाँ से इस तरह। अब देखिए क्वेश्चन में कह रहा है सी हम बना लिए बी सी, यानी बी सी कह रहा है पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर, तो पहले हम पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर स्केल में नाप लेते हैं इस तरह से, यहाँ पे होगा देखिए, तो बी सी कह रहा है कि पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर, तो यहाँ पे रखेंगे हम सी पे और इस तरह का हम रेखा देंगे यहाँ पे, तो ये हो गया पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर। अब स्केल लेंगे और जहाँ पे पचहत्तर डिग्री आया था वहाँ से सी मिला देंगे। देखिए दोनों सामने करके, और जो अभी हम बी सी नापे थे पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर, तो जो रेखा है उससे सीधा एक रेखा इस तरह से बना देंगे। तो ये हो गया हमारा बी, ठीक है। तो यही तीन चीज़ दिया हुआ था, अब तो कुछ नहीं दिया हुआ है, तो बस बी से ए को मिला देंगे, बी से ए को मिला देंगे। तो ये हो गया देखिए त्रिभुज ए बी सी, जिसमें कि ये वाला कोण कितना है, कोण सी कितना है पचहत्तर डिग्री, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं देखिए पचहत्तर डिग्री, और सी ए है छः दशमलव सात सेंटीमीटर, बी सी कितना है, बी सी है पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर। तो देखिए तीन चीज़ दिया हुआ था और तीन ही चीज़ से बनाना था हमें त्रिभुज ए बी सी, तो इस तरह हम इसको बना लेंगे।
देखिए आपको नाप करके भी दिखा देते हैं कि पचहत्तर डिग्री है कि नहीं। तो देखिए चांद लेंगे और बिल्कुल सीधा देखिए आधार का जो है भुजा उस पर रखेंगे तो देखिए पचहत्तर साठ के बीच, साठ और अस्सी के बीच में, नहीं माफ़ कीजिए सत्तर और अस्सी के बीच में है देखिए रेखा, तो पचहत्तर डिग्री हुआ। तो इस तरह से हम नाप भी सकते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर छः, एक त्रिभुज ए बी सी बनाइए जिसमें बी सी बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर, कोण बी बराबर साठ डिग्री, कोण सी बराबर पचहत्तर डिग्री। तो यहाँ पे कह रहा है कि बी सी पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, ठीक है। तो बी सी देखिए पहले हम बी सी ले लेंगे पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो एक स्केल लेंगे और यहाँ से देखिए पाँच दशमलव पाँच यानी यहाँ पे आएगा, तो ये हो गया बी सी। यहाँ पे नाम दे देते हैं बी सी पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर। अब कह रहा है कोण बी बराबर है कितना, साठ डिग्री। कोण बी बनाना है साठ डिग्री, तो देखिए बी पे हम रखेंगे और साठ डिग्री का कोण बनाएंगे इस तरह से। अब देखिए अर्धवृत्त और बीसी जहाँ पे मिला है वहाँ से एक बार काट लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया देखिए साठ डिग्री। अब कह रहा है कोण सी पचहत्तर डिग्री, कोण सी कितना बनाना है पचहत्तर डिग्री। तो देखिए कोण सी पे हम मतलब सी पे हम रखेंगे प्रकार और इस तरह से अर्धवृत्त बनाएंगे पहले, और अर्धवृत्त का और बीसी भुजा जहाँ पे मिला है वहाँ से काटेंगे तो साठ डिग्री हुआ। उसके बाद साठ डिग्री से हम काटेंगे तो ये हो गया नब्बे डिग्री, और साठ और नब्बे माफ़ कीजिएगा ये हो गया एक सौ बीस डिग्री, ठीक है। साठ के बाद एक सौ बीस और साठ और एक सौ बीस के बीच में होता है नब्बे डिग्री, तो पहले हम नब्बे डिग्री बना लेंगे। देखिए साठ और एक सौ बीस के बीच में, ठीक है। और अब ये हो गया नब्बे डिग्री, तो देखिए नब्बे डिग्री पहले हम पता कर लेंगे कहाँ पे है अर्धवृत्त पे।
तो देखिए एकदम सीधा एक रेखा यहाँ पे बना देंगे। तो ये हो गया नब्बे डिग्री। देखिए बस चिन्ह दे देना है अर्धवृत्त पे। और साठ और नब्बे के बीच में होता है क्या, पचहत्तर डिग्री। तो देखिए पहले साठ पे रखेंगे और इसको और थोड़ा आगे बढ़ा लेते हैं और फिर नब्बे पे रखेंगे और इस तरह काट देंगे। देखिए यहाँ पे तो साठ और नब्बे के बीच में देखिए यहाँ पे जो है पचहत्तर डिग्री आया और साठ और नब्बे के बीच में, तो यहाँ पे हम दोनों जहाँ पे मिल रहा है वहाँ पे देखिए इस तरह से परकाल से कर देते हैं। अब ये हो गया, देखिए कोण बी हो गया साठ डिग्री। तो हम इस रेखा को आगे ले जाते हैं, दोनों जहाँ पे मिल जाएगा वहाँ पे हम ए लिख देंगे। ठीक है, तो देखिए इस रेखा को हम यहाँ लेके आते हैं और इधर से देखिए पचहत्तर डिग्री कह रहा है, तो सामने पचहत्तर डिग्री को हम दोनों को मिला देंगे इस तरह से। देखिए दोनों नहीं मिल रहा है तो देखिए इस इस रेखा को और आगे बढ़ा देंगे। ठीक है, और तो देखिए इसको हम मिटा देंगे जो आगे बढ़ गया था। तो ये हो गया, यहाँ पे हम नाम दे देंगे ए। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे पाँच बी सी हो गया पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और यहाँ पे दोनों जहाँ पे मिला है देखिए दोनों कोण, एक कोण कितना है साठ डिग्री, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं देखिए साठ डिग्री, और ये कोण कितना है पचहत्तर डिग्री। तो साठ डिग्री और पचहत्तर डिग्री दोनों जहाँ पे मिलेगा वहाँ पे हम ए लिख देंगे। तो ये देखिए त्रिभुज ए बी सी बन चुका है, जिसमें कि बी सी है पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर, कोण बी है साठ डिग्री, कोण सी है पचहत्तर डिग्री। देखिए आप इस चांद से नाप कर देख भी सकते हैं कि सही बना है कि गलत। तो यहाँ पे हम चांद रखेंगे तो देखिए साठ के बिल्कुल सामने जा रहा है, देखिए तो ये हो गया साठ डिग्री। अब इधर से चांद रखेंगे तो देखिए पचह सत्तर और अस्सी के बीच में है, देखिए पचहत्तर डिग्री। तो इस तरह हम इसको नाप भी सकते हैं। तो ये हो गया हमारा त्रिभुज ए बी सी।